Trading habit twenty nine of the world's most powerful stock market rules by Steve Burns and Holly Burns. इस किताब में हम इस चैप्टर का भावनात्मक रूल को जानेंगे जो सोलहवां रूल से लेकर के सत्ताईसवां रूल तक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो सबसे पहले हैबिट है वो है कि हमें अपनी इच्छाधारी सोच को दूर करना चाहिए। इसे लिखा है चेसी लिवरमोर ने। ये कोटेशन है, शेयर बाजार में आशा रखना एक खतरनाक भावना है। एक बड़े जीत वाले ट्रेड की आशा लोगों को बहुत बड़े पोजीशन साइजिंग लेने के लिए प्रेरित करती है और उन्हें बड़े नुकसान से खेलती है। हानि के लिए प्रॉफिटेबल होने की गलत आशा कुछ ट्रेडरों को अपने प्रारंभिक स्टॉप लॉस को अनदेखा करने और एक ट्रेंड के गलत पक्ष पर लंबे समय तक बने रहने के लिए प्रेरित करती है। एक छोटे कैपिटल को एक बड़े कैपिटल में बदलने की उम्मीद जितनी मजबूत होगी उतनी अधिक संभावना होगी कि एक ट्रेडर रिस्क भरे ट्रेडों में संलग्न हो और अपने छोटे खाते को शून्य पर ले जाए। आशा एक शक्तिशाली टूल है जब यह धैर्य और कमिटमेंट के साथ सीखने, एनालिसिस करने और बढ़ने के लिए एक ट्रेडर के जुनून को बढ़ावा देता है। हालांकि आशा का यानी कि होप का एक ट्रेडिंग योजना नहीं है, यह एक संकेत नहीं है और एक गाइड नहीं है कि क्या करना है। जब आपके ट्रेडिंग खाते के बारे में डिसीजन लेने की बात आती है तो ट्रेडरों को ट्रेडिंग नियमों के लिए, तथ्यों और भावनाओं के लिए ट्रेडिंग की आशा की आदत डालनी चाहिए। व्यक्तिगत लक्ष्य डिसाइड करने के लिए आशा यानी कि होप एक महान टूल है, लेकिन ट्रेडिंग डिसीजन लेते समय यह एक भयानक मार्गदर्शक है। सत्रहवां पॉइंट है, स्पष्ट छूट और अनएक्सपेक्टेड पर दाव लगाकर पैसा बनाया जाता है। इसे लिखा है स्पष्ट छूट यानी कि डिस्काउंट पर, और जो वहाँ पर अनएक्सपेक्टेड रहता है चीज़ें वहीं पर ही दाव लगाकर पैसा कमाया जाता है। तो money is made by discounting the obvious and betting on the unexpected. इसे लिखा है जॉर्ज सोरोस ने। स्पष्ट ट्रेड जो हर कोई सोचता है कि कोई ब्रेनर नहीं है, आमतौर पर काम नहीं करते हैं, क्योंकि जब कोई स्पष्ट ट्रेड हो जाता है तो बहुत देर हो चुकी होती है। जैसा कि जीतने वाले ट्रेडर मुनाफे में लॉक करने के लिए अपनी एग्जिट स्ट्रेटजी तैयार करते हैं। प्रॉफिटेबल ट्रेडर जो नहीं बन पाते हैं, देरी से ट्रेंड का पीछा करने के लिए अपनी एंट्रियों की तैयारी करते हैं, जो अनएक्सपेक्टेड रूप से नियमित रूप से होता है, क्योंकि विकास स्टॉक किसी भी संभव से अधिक हो जाते हैं, लेकिन शुरुआती बायर और सेलर बाजार अपेक्षा से अधिक गहराई तक जाते हैं, क्योंकि नुकसान का डर किसी भी फंडामेंटल एनालिसिस को ओवरराइड करना शुरू कर देता है।
जब कोई आपके लॉन्ग ट्रेड से सहमत हो जाते हैं तो सावधान हो जाइए। खरीदने के लिए कौन बचा है? अगर कोई सोचता है कि आप कीमत में गहरी गिरावट खरीदने के लिए पागल हैं क्योंकि दुनिया खत्म हो सकती है, तो अधिकांश बिक्री दबाव पहले ही खत्म हो जाने चाहिए। एक ट्रेंड के लिए एक बाजार होना चाहिए। हर कोई आपके ट्रेडिंग इंडिकेटर से नफरत करता है। एक अच्छा है क्योंकि यह दर्शाता है कि बहुमत ने पहले ही अपनी चाल चल दी है और आप एक नई ट्रेंड या फिर उलटने वाले पहले व्यक्ति हैं। अतिभाविकता इस बात का संकेत है कि बहुसंख्यकों ने अपने कदम पहले ही बना लिए हैं, एक नया कदम करीब हो सकता है। स्पष्ट और अनएक्सपेक्टेड ट्रेडिंग संकेत नहीं है, इसलिए आपको ऐसे टेक्निकल संकेतों की तलाश करनी होगी जो बाजार की चरम भावना के अनुरूप हो। विरोधाभासी होने की आदत डालें। जब बहुसंख्यक सोचते हैं कि ट्रेंड को तुरंत रुकना चाहिए या यह हमेशा के लिए चलेगा, तो आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। अपने सर्वोत्तम संकेतों का ट्रेड करें जब आप बहुसंख्यक सोचते हैं कि आप पागल हैं। अठारहवां, एक खोने वाले ट्रेड में आपको पैसे खर्च होते हैं, लेकिन एक खोने वाले ट्रेड को हाथ से बहुत दूर जाने से आप अपना तंत्रिका सिस्टम भी खो सकते हैं। अपनी नसों, अपनी पूंजी की खातिर घाटे में कटौती करें। एक ट्रेडर पैसा खोकर वापस आ सकता है और नुकसान होता है। पूरे कैपिटल खाते को खोने के बाद भी बहुत सारे महान ट्रेडर वापस आ गए, लेकिन एक ट्रेडर के लिए अपना आत्मविश्वास खोने के बाद आपका वापस होना बहुत कठिन हो जाता है। टाइम, एनर्जी एक भयानक उपयोग स्टॉप लॉस करके माध्यम से आप ट्रेडरों को उनके खिलाफ होने जादे जाने दे रहे हैं। फिर इसे बड़ा और बड़ा पकड़ रहा है। एक दिन बर्बाद करना और एक खोने वाले ट्रेड पर जोर देना, यह उम्मीद करना है कि वह वापस आ जाएगा, ये टाइम की बर्बादी है। अपने नुकसान को वही ले जाना जहां आपने पहले प्लानिंग की थी और आपने जीवन के साथ आगे बढ़ने के लिए हमेशा बदतर होता जाएगा। एक छोटे से नुकसान को बड़े नुकसान में बदलना इकोनॉमिक्स और भावनात्मक रूप से महंगा हो सकता है। यदि आप लंबी अवधि के लिए एक ट्रेडर बनना चाहते हैं तो यह इम्पोर्टेंट है कि आप हमेशा उस छोटे नुकसान को उठाएं जहां आपको तनाव मैनेजमेंट की योजना बनाई थी। अधिक उत्पादन तरीके से जो एक ट्रेडर कीमत की हर टिक को देखने से अपना हर प्राइस को देखने से अपना समय व्यतीत कर सकता है और प्रार्थना करता है कि यह उलट जाए ताकि आप इससे एग्जिट हो पाएँ। आपकी मानसिक कैपिटल और आपकी सबसे मूल्यवान संपत्ति टाइम के नुकसान को सीमित करने के लिए आपका प्रारंभिक स्टॉप लॉस लेने की आदत डालें।
उन्नीसवां, कभी भी ट्रेडिंग की पोजीशन साइजिंग का आकार इतना बड़ा ना करें कि आपकी भावनाएं आपकी ट्रेडिंग योजना पर हावी हो जाए। आपको एक पोजीशन साइजिंग के साथ ट्रेड करना होगा जिसे लॉट साइज बोला जाता है, जिसे क्वांटिटी बोला जाता है, जिसे आप मानसिक और भावनात्मक रूप से संभाल सकें। कई ट्रेडरों को समय के साथ बड़े आकार के ट्रेडिंग करना पड़ता है क्योंकि ट्रेडिंग का तनाव और उनकी कैपिटल को रिस्क में डालने से उनकी प्रतिक्रियाएं अलग होती है। आपको पोजीशन साइजिंग के आकार के साथ ट्रेड करना होगा जो आपकी भावनाओं और अहंकार को कंट्रोल में रखता है। जिस क्षण आपको अपनी ट्रेडिंग योजना का पालन करने में परेशानी होने लगती है क्योंकि आप नुकसान नहीं उठा सकते या फिर स्वीकार नहीं करते हैं कि आप गलत हैं और बाहर निकलें, आप एक खतरे के क्षेत्र में एंट्री कर चुके हैं। आपका ट्रेड एक बिजनेस की तरह आयोजित किया जाना चाहिए। जब आपके दिल की धड़कन तेज हो जाती है और हथेलियां पसीने से तर हो जाती है तो कुछ गलत हो गया है। अपनी पोजीशन साइजिंग का आकार कम करें ताकि आप एक जीत भी सकें और लेकिन जब आप भावनात्मक स्थिति में ट्रेड भी कर सकें। बीसवां point, trade the market not the money. इसे लिखा है रिचर्ड विस्मैन ने। ट्रेडिंग डिसीजन प्राइस एक्शन के आधार पर किए जाने चाहिए, ना कि पैसा बनाने की आवश्यकता के आधार पर। इस एक स्टॉप लॉस उस प्राइस स्तर पर आधारित होना चाहिए जिसे आप गलत साबित कर रहे हैं, ना कि उस स्तर पर जहां आपने वह सारा पैसा खो दिया है जिसे आप खोने के लिए खड़े हो सकते हैं। प्रॉफिट टारगेट प्राइस रेजिस्टेंस के टेक्निकल स्तरों पर डिसाइड किए जाने चाहिए, ना कि आपके स्वयं के प्रॉफिट और टारगेट पर। किसी ट्रेड पर कोई खोई गई या फिर प्राप्त राशि के बजाय आपके रियल ट्रेडिंग सिस्टम के आधार पर ट्रेड करें। आप एक ट्रेडिंग से बाहर नहीं निकलते क्योंकि आपने सौ रुपये से अधिक का नुकसान किया है। आप एक ट्रेडिंग से बाहर निकलते हैं क्योंकि आपका स्टॉप लॉस मारा गया था। आप अपने स्टॉप लॉस को अपने कुल कैपिटल के वन परसेंट नुकसान पर मनमाने ढंग से सेट नहीं करते हैं। आप प्राइस स्तर को पाते हैं जो आपको दिखाएगा कि आपका ट्रेड गलत है और पोजीशन का आकार इतना है ताकि आपकी अधिकतम हानि आपकी कुल रेशियो एक परसेंट हो। अन्य क्षेत्रों के पेशेवर रुकते नहीं हैं और उस पैसे की गणना करते हैं, कैलकुलेशन करते हैं जो उन्हें दिन के माध्यम से कमाया है। वे प्रक्रिया पर, प्रोसेस पर ध्यान केंद्रित करने में बहुत व्यस्त हैं। अपने ट्रेडिंग सिस्टम पर ध्यान केंद्रित करने और किसी विशेष क्षण में आप जो पैसा कमा रहे हैं या फिर खो रहे हैं उसके बजाय एंट्री, एग्जिट और पोजीशन साइजिंग की प्रक्रिया का पालन करने की आदत डालें। इक्कीसवां, जब करने को कुछ ना हो तो कुछ ना करें। रिचर्ड वेसमैन।
ट्रेडर्स ट्रेडों में एंट्री करके पैसा खो देते हैं जो उन्हें बोरियत के कारण नहीं करना चाहिए या क्योंकि वे कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं। एक ट्रेड लेने की प्रेरणा एक अच्छे रिस्क रिवार्ड रेशियो और सफलता की संभावनाओं का एक अच्छा संकेत होना चाहिए। खराब ट्रेड आमतौर पर इसलिए होते हैं क्योंकि एक ट्रेडर अनपेशेंस होता है और जल्दी से जल्दी पैसा कमाना चाहता है। ट्रेडों को खोना तब होता है जब एक अच्छा एंट्री संकेत आपके स्टॉप लॉस को प्रभावित करता है, जबकि एक खराब ट्रेड वह होता है जिसमें आपको शुरुआत नहीं करना चाहिए। खराब ट्रेड को रोकने की क्षमता से ट्रेडर को उतना ही फायदा हो सकता है जितने की अच्छे ट्रेड लेने से। एक ट्रेडर को खुद को बोर होने देना होता है और सही समय का इंतजार करना होता है। एक ट्रेड के लिए जल्दी होने से आपको पैसे खर्च होने सकते हैं क्योंकि आपके सामने एक संकेत चला रहा है जो कभी नहीं हो सकता। एक चाल में देर से ट्रेड करने का पीछा भी खतरनाक है क्योंकि रिस्क रिवार्ड रेशियो एक ट्रेंड के उल्टे रूप में अनुकूलित नहीं होगा। जब तक कोई संकेत न हो और कुछ करने की क्षमता विकसित करने के लिए एक पावरफुल और प्रॉफिटेबल आदत है। सेल्फ कंट्रोल, पेशेंस और आवेग कंट्रोल आपका बहुत सारा टाइम, पैसा और बुद्धि बचाएगा। बाईसवां, जो हो रहा है उसका ट्रेड करें, वह नहीं जो आपको लगता है कि होने वाला है। डॉग ग्रेगरी। भविष्य कहने वाला तकनीकी विश्लेषण और प्रतिक्रियाशील तकनीकी विश्लेषण के बीच एक बड़ा अंतर है। भविष्यवाणी करने की कोशिश कर रही है कि प्राइस में कीमतें कहाँ जाएगी और उस विश्वास के आधार पर ट्रेडों को लेना। एक संकेत के बाद एक ट्रेंड की शुरुआत का संकेत देने के बाद रिएक्टिव ट्रेडिंग एक ट्रेड लेने पर आधारित है। यह विश्वास करना कि भविष्य सूचक है और शेयर बाजार एक बियर मार्केट से बाहर आ रहा है और उस बिलीफ सिस्टम के आधार पर बाइंग करना। जब कोई प्रमुख इंडेक्स दो सौ मूविंग एवरेज से ऊपर और नीचे क्लोज होता है तो शेयर बाजार में खरीदारी करने की योजना बनाना प्रतिक्रियाशील ट्रेड है, क्योंकि यह पहला इंडिकेट है कि बाजार बियर मार्केट से बाहर आ रहा है। प्रॉफिटेबल के लिए सबसे अच्छी छलांग और बड़ी छलांग तब आती है जब हम बाजार में जो होना चाहते हैं उसके आधार पर ट्रेड लेना बंद कर देते हैं। इसके बजाय उन संकेतों का ट्रेड करना सीखते हैं जो हो रहा है और प्रतिक्रिया करता है। Chart pattern moving average group के ब्रेकआउट संकेतों के आधार पर ट्रेंड को पकड़ने के लिए डिजाइन किए गए हैं। आपको कैलकुलेशन संकेतों का ट्रेड करना चाहिए जो आपको अपनी सीमा अपनी समय सीमा में एक ट्रेंड को पकड़ने की अच्छी संभावनाएं देते हैं। बाजार आपकी राय की परवाह नहीं करता, यह सभी लोगों के भाग लेने के एक्शन के आधार पर वहां जाएगा जहां वह जाना चाहता है।
फ्लो के साथ आने की आदत डालें और यह अनुमान लगाने की करने से बचें कि फ्लो कहाँ जा रहा है। तेईसियाँ ट्वेंटी थ्री कमजोरियों के प्रकार के आधार पर सिस्टम विकसित करें, डेवलप करें। जब वे काम नहीं कर रहे हों तो उन्हें ड्रा डाउन के दौरान छोड़ दें। रिचर्ड विस्मैन। सबसे इम्पॉर्टेंट प्रश्नों में से एक ट्रेडर ट्रेड शुरू करने से पहले पूछ सकता है कि कैपिटल में कितना गिरावट वे छोड़ने से पहले सहन कर सकते हैं। यदि आप ट्रेडिंग कैपिटल में एक लाख से शुरू करते हैं तो क्या आप टेन परसेंट नीचे जाने के बाद अपना सिस्टम बंद करना कर सकते हैं? क्या नब्बे हज़ार सबसे अधिक पेनफुल है जिसे आप छोड़ने से पहले ड्रा डाउन में संभाल सकते हैं? क्या आप पचासी हज़ार सत्तर हज़ार का ट्रेड रखना जारी रख सकते हैं? यह एक इम्पॉर्टेंट प्रश्न है। इसका उत्तर आपकी ट्रेडिंग यात्रा शुरू करने से पहले दिया जाना चाहिए। अपने ट्रेडिंग की स्ट्रक्चर करें ताकि आपके पास एक एकल गिरावट से टूटने की कम संभावना हो। उदाहरण के लिए ट्रेडरों को अपने रिटर्न के लिए पैरामीटर सेट करने होते हैं। उदाहरण के लिए बीस प्रतिशत एनुअल रिटर्न को अधिकतम या फिर पाँच प्रतिशत की गिरावट के साथ आपको टारगेट करना चाहिए। एक वर्ष में आपको एक एक लाख का कैपिटल को एक लाख बीस हज़ार बनाना चाहिए या फिर उसमें पाँच परसेंट की गिरावट के साथ आपको टारगेट रखना चाहिए, या फिर दस परसेंट या फिर तीस परसेंट क्या रिटर्न, ये आपकी मर्जी है। आपके रिटर्न की आक्रामकता आपके ड्रा डाउन के साथ सहसंबंध होगी। आपका वांछित रिटर्न जितना बड़ा होगा आपको उतना ही अधिक रिस्क उठाना होगा और स्टिक खोने के दौरान गिरावट का अनुभव करने की संभावना उतनी ही अधिक होगी। जीतने की प्रतिशत और जोखिम लेने के लिए आपको रिस्क लेने के लिए आपका सिस्टम डिजाइन किया जाना चाहिए। यदि आप चाहते हैं कि आपका अधिकतम ड्रा डाउन इक्विटी हाई से पाँच प्रतिशत हो तो आपका रिस्क रिवार्ड रेशियो आधा प्रतिशत एक प्रतिशत होना चाहिए। आपके सिस्टम का जीतने का रेशियो जितना अधिक होगा उतना हारियों का रेशियो भी कम होना चाहिए। कई ट्रेडर अपनी शुरुआती इक्विटी से होने वाले मुनाफे के साथ जुए की गलती करते हैं क्योंकि वे इसे घर का पैसा समझते हैं। एक बार जब वे अपने खाते में चले जाते हैं तो लाभ आपका होता है। यदि आप उन्हें रखना चाहते हैं तो आपको उनके साथ उसी तरह से व्यवहार करने की आवश्यकता होगी जिस तरह से आपने पैसे से शुरुआत की थी। ट्रेडिंग पूंजी में आपकी अधिकतम गिरावट को याद रखने की आदत डालें जिसे आप मानसिक और भावनात्मक रूप से सहन कर सकते हैं, और अपने ट्रेडिंग सिस्टम को पोजीशन साइजिंग और रिस्क रिवार्ड के साथ इस तरह से डिजाइन करें कि आप अपने ब्रेकिंग पॉइंट तक कभी नहीं पहुंचे।
चौबीस, लचीले बने रहें और बाजार प्राइस एक्शन के प्रवाह के साथ चलें। जिद, अहंकार, भावनाएं एंट्री और एग्जिट के लिए सबसे खराब इंडिकेटर हैं। भावनाएं और अहंकार सबसे खराब ट्रेडिंग इंडिकेटर हैं। बाजार में ट्रेंड की पहचान करने के बजाय अधिकांश बाजार सहभागी यानी भाग लेने वाले अपनी भावनाओं के आधार पर काम करते हैं। आपको ट्रेंड खोजने पर ध्यान देना चाहिए, फिर उसका एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन की दिशा में ट्रेड करना चाहिए। यह आपको अन्य कम डिसिप्लिन बाजार में भाग लेने वालों पर बढ़त प्रदान करेगा। जब आपकी कंपटीटर्स ड्रॉडाउन में देर से बिक रही हैं क्योंकि उन्हें पैसे खोने का डर है, तो आप एक महान रिस्क रेशियो के साथ खरीद सकते हैं। जब लोग प्राइस आधार के ब्रेकआउट को सर्वकालिक हाई स्तर तक खरीदने से डरते हैं, तो आप उस स्तर पर खरीदने और बेचने के लिए एक इंडिकेटर ले सकते हैं। डाउन ट्रेंड, अप ट्रेंड और रेंज बाउंड मार्केट में अलग अलग उसकी क्वालिटियाँ होती हैं और सफल ट्रेड वह पहचानने के पहचानते हैं कि वे किस तरह से मार्केट में हैं और प्राइस एक्शन का ट्रेड करते हैं। प्राइस कार्रवाई के आधार पर अच्छे संकेत लेने की आदत डालें और अपनी राय और भविष्यवाणी भविष्यवाणी करना अपने दरवाजे पर छोड़ दें। पच्चीसवां ट्वेंटी फाइव, एक ट्रेडर तभी सफल हो सकता है जब उसे एक ट्रेडर के रूप में खुद पर विश्वास हो, एक विजेता के रूप में उनकी ट्रेडिंग सिस्टम हो और वह जान ले कि वह डिसिप्लिन है। अपना होमवर्क करने के बाद खुद पर विश्वास आएगा। आपने साबित कर दिया है कि डिसिप्लिन के साथ अपनी ट्रेडिंग योजना का पालन करने के लिए आप पर एक भरोसा किया जा सकता है। नए ट्रेडरों के अपने पहले वर्ष में असफल होने का सबसे बड़ा कारण यह है कि वे ट्रेड में कोई भी क्षमता रखने से पहले अपनी ट्रेडिंग क्षमताओं में विश्वास रखते हैं। एक ट्रेडर के रूप में अपने आप में विश्वास एक सफलता की सबसे इम्पोर्टेंट पहलू है, लेकिन इसके लिए आवश्यक विश्वास होना चाहिए। आपके पास एक बढ़त के साथ एक ट्रेडिंग सिस्टम होना चाहिए। आपको अपने रिस्क का मैनेजमेंट करना चाहिए और अपने खाते को उड़ाने से बचने के लिए आपके पास सेल्फ कंट्रोल होने चाहिए। इन सबसे ऊपर जब आप सीखते हैं कि किसी विशेष स्थिति में क्या करना है, तो आपको ट्रेडिंग की गर्मी में सही काम करने के लिए खुद पर भरोसा करना चाहिए। आत्मविश्वास के बिना आप प्रभावी रूप ढंग से ट्रेडों में एंट्री करने में असमर्थ होंगे, लेकिन बहुत अधिक आत्मविश्वास के साथ आप बहुत बड़ा ट्रेडिंग भी करेंगे और खुद को नष्ट भी कर लेंगे। अपने आप पर बिलीव रखें कि आप न केवल सही काम करेंगे बल्कि आप गलत चीज़ों से भी बचेंगे। छब्बीसवां, एक बात जो मैंने वर्षों से सीखी है वह है संकट is equal to opportunity. Dean Caruso.
सबसे मजबूत डाउन ट्रेंड जो सबसे छोटे सेलरों को पसंद करते हैं, आमतौर पर एक कथित संकट के दौरान आते हैं। बुल मार्केट के दौरान ट्रेडर जो डिप्स खरीदते हैं, यानी बाई ऑन डिप्स पर खरीदते हैं, जहां index thirty R S I thirty होता है या फिर टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के करीब आते हैं, आमतौर पर अधिकतम डर का माहौल होता है। प्राइस निवेशकों के लिए सिक्योरिटी का सबसे अच्छा मार्जिन आमतौर पर बाजार में संकट के दौरान अलग अलग शेयरों में बड़े प्राइस पर खरीदना चाहते हैं। वे व्यक्तिगत कंपनी में भी हो सकते हैं जो फंडामेंटल एनालिसिस के बजाय नुकसान के डर के आधार पर कीमत में भारी गिरावट पैदा करता है। संकट जो अवसर देता है वह कम समय में बेचना और बाद में खरीदना। जब दुनिया खत्म नहीं होती है तो राहत रैली को बेचना चाहिए, लेकिन आप सिर्फ संकट में नहीं खरीद सकते क्योंकि संकट के लिए आपको इंडिकेटरों के कारण इंतजार करना होगा जो आपको कम पर खरीदने या बेचने के लिए कहते हैं। आपके संकेत प्रक्रियाशील टेक्निकल एनालिसिस, पिछले सपोर्ट रेजिस्टेंस, चार्ट पैटर्न स्पष्टीकरण और M A C D, R S I और प्रमुख मूविंग एवरेज जैसे टेक्निकलों का उपयोग करके उसके बेस पर होना चाहिए। हम हर संकट में अवसर की तलाश करते हैं। अपने आप से पूछें कि सबसे बड़ा risk reward ratio short selling, buy on dips पर खरीदने और ट्रेडिंग रिवर्सल और गैप में कहाँ है। अपने स्वयं के प्रक्रियाशील टेक्निकल ट्रेडिंग संकेतों को विकसित करने की आदत डालें और डिसिप्लिन के साथ उनका ट्रेड करें। लास्ट है सत्ताईसवां पॉइंट, बुरी खबर पर ऊपर जाना या अच्छी खबर पर नीचे जाना सबसे मजबूत बाजार में से एक है। रिचर्ड विस्मैन। अगर अनएक्सपेक्टेड बुरी खबर बाजार की तेजी को नीचे नहीं ले जाती है तो क्या हो सकता है? अगर अनएक्सपेक्टेड अच्छी खबर नहीं है तो ड्रा डाउन मार्केट को क्या आप भेज सकते हैं? जब बाजार बुरी खबर पर चढ़ता है तो यह तेजी होता है और जब बाजार अच्छी खबर पर नीचे गिरता है तो यह मंदी होती है। यह दर्शाता है कि बाजार में भाग लेने वाले एक ट्रेंड के साथ रह रहे हैं, यहाँ तक कि उन समाचारों के साथ जो उनके पदों के खिलाफ हो जाते हैं। यह एक विवेकाधीन ट्रेड सिस्टम का उपयोग करते समय विचार करने के लिए एक फिल्टर है। यह देखने की आदत डालें कि बाजार उन खबरों पर कैसे रिएक्ट करता है जो मौजूदा ट्रेंड के विपरीत है। समाचार स्वयं एक इंडिकेटर नहीं है, लेकिन ट्रेडिंग के व्यवहारतों को यानी कि व्यवहार को सुदृढ़ करने के लिए इसे एक ट्रेडिंग इंडिकेटर के साथ जोड़ा जा सकता है।
यदि दो सौ मूविंग एवरेज में लॉन्ग ट्रेड के अप ट्रेंड के अंदर बुरी खबर पर आर एस I thirty को क्लोज कर दिया है तो यह घाटे का सेटअप नहीं हो सकता। यह मजबूत करेगा और निरंतर उछाल अधिक बढ़ावा देगा। ये था दोस्तों भावनात्मक ट्रेडिंग नियम जो हमने रूल सोलह से लेकर रूल सत्ताईस तक जाना। वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।